यह फोन के बॉक्स रखा है ऐसा ही बॉक्स कुछ आपको मेलेगा जब आप इस फोन को खरीदेंगे और अब मैं इसकी अन्बॉक्सिंग करने वाला हूं और उसके लिए मैं अपना एक नया नाइफ निकाल लेता हूं क्या कहना है आपका कैसा लग रहा है मेरा नया नाइफ मैंने अन्बॉक्सिंग के लिए खरीदा है हाली में और इस नाइफ के थूरू मैं इसे हां से काट लेता हूं काफी तीज नाइफ और इसे हटाने से पहले एक चीज़ को मैं को दिखी में इंडिया लिखा हुआ तो यह आप भी देख लिजें में इंडिया लिखा आए हां पर वाफी अच्छी बात है कम कि हम में में इंडिया स्मार्टफोन बना रहे हैं सारे और एक और चीज़ कहां पर क्लब ओपन पबजी प्रेजेंट वीवो तो पबजी का जो कॉंपेटिशन हो रहा है वीवो उसमें बह और इसके अंदर कुछ चीज़े हैं क्या क्या है तो सबसे पहले एक कवर में जागा सिलिकन कवर हमेशा ही वीवो अपने स्मार्टफोन में आपको एक सिलिकन कवर भूया करवाती है और मैं यहां पर वीवो को थैंक्यू ग्याना चाहूंगा है आपके फोम की प्रेटक्श अब अच्छे जानते होंगे के फोम कैसी उसकरना है पर फिर भी बाइचांस अगर आप एक नए स्मार्टफोन पर शिफ्ट हो रहे है तो फोड़ी बहुत नॉलिज होना जरूरी है तो यह रहा फोन वीवो जीवन प्रो उसको यहां से खोल लेते हैं कि फोन देखने में बहुत ही शानता लग रहा है थोड़ा सा भारी है और फोन की लुक्स बहुत ही प्रिम्म है अब आप देख सेते हैं कि डूल टोन कर दिया है फोड़ा ग्रीन शेड है उपर तो आप दो शेड है नीचे और बीच में आपको जी रिफ्लेक्शन दिखाई एनिवे फोन को आउन करके अभी मैं यहां पर प्रेस करता हूं और बाकी box content देखते हैं क्या है इसको हटा लेते हैं पताने से पहले एक चीज़ जो मैं स्किप कर गया वो यह कि यह इसका सिम एजक्टर टूल और box content क्या है इसको निखालके है box को हटा जेते हैं यहां से तो अब सबसे पहले मैं आपको बता दूँ हो कि इसमें आपके चार्जर मिलता है वो है 5W 2MPR 9W 2MPR 18Bot की चार्जिंग है जो कि मैं आपको शोर में बता चुका हूं box पे लिखी हुई थी और एक earphone मिल जाते हैं साथ यसाथ एक cable मिलती है micro USB cable है जहीं छोड़ा सा भी वो मार्क गया जो कि micro USB cable आपको महया करवाई है अट लीस्ट Type-C port होना चाहिए था पर आपको पहले में अच्छे हैं उसके बारे में आगे जानेंगे तो देख सकते हैं कि जब आप इस फोन को भारती बजार में खरीदेंगे तो यह एक्सेसरी और यह box content आपको इस फोन के साथ महया प्लास्टिक फ्रेम है और बैक साथ पर आपको ग्लास फिनिश मिल जाती है फोली काम रो कंस्ट्रक्शन की है ग्लास्टिक कहा जाता है इसको अगया तो कहूंगा कि ग्लास्टिक बैक पैनल है इसका fingerprint sensor मिल जाता है ट्रिपल रेर क्यामरा है यह राइट साथ पर बटन और मिल जाएगी ओपर की तरफ कुछ भी नहीं है लेफ्ट साइट पर है एक बटन जो की इसका AI Assistant बटन है जिससे आप Google Assistant खोल सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सेकते हैं कि इसको प्रेस करते ही Google Assistant खोल जाएगा इसको आप सेट भी कर सकते हैं दूसरे फीचर के लिए नीचे की तरफ क्या है नीचे की तरफ है 3.5 मॉडिय जाक और साथ यहां पर आपको इसको पॉर्ट बिल जाता है स्पीकर ग्रिल है और कुछ एक्सा नहीं है इसके लावा इसमें तो ओर लुक्स काफी शांदा रहे फोन की और आपको ज़रूर पसंद आएगा फोन देखने में और यहां पर एक और चीज़ आपको बदा दू कि जो इसकी लुक्स का पाट है इसका display अभी विलाल आपको नज़र नहीं आ रहा हो गाए लेकिन आप देख सकते हैं कि कोंछ पे पर छोटा सा पंचोल मिल जाता है एक दम छोटा सा company न रखा है इसको company in display camera भी बोल रही है लेकिन display के अंदर नहीं है जेए आपको का इंदिस्प्lae के साट ही है तो अमें इसको इन डिस्प्laeοι कहां जाता है चा दिस्प् Later is पिमाने दिए आप कर से लिकाने जिएक गैगा और दिस्प्ले आपर आप Qur जाता है इसको अनल्वफुन से जरू प्संद है approached यहां पर आप देख सकते हैं कि Qualcomm Snapdragon 712 chipset लिया गया है, 2.3K Gertz clock speed है इसकी, इसमें आपको 3 variant मिल जाते हैं, जो कि company ने announce किया है, 4GB RAM से 64GB की storage, 6GB RAM से 64GB की storage और 6GB RAM के साथ 128GB की internal storage और memory expandable है, yes, memory भी expandable है, जो भी मैं आपको दिखा जिता हूँ, देख सकते हैं कि dedicated memory card slot दिया है, आपको अपने SIM card से compromise नहीं करना पड़ेगा, अब इसकी RAM storage और इसका processor दो शांदार है, इसकी battery आपको कमान की लगेगी, 5000 mm इसकी battery दी है 18GB का fast charging support है इसमें, इसलिए एफोन एक दम दमदा performance के साथ अच्छा battery backup देने की बिश्मता रखेगा, हाना कि ये first impression है, इसलिए अभी performance और battery पर comment नहीं कर सकता है, पर on papers के साब से for sure ये काफी अच्छा लग रहा है, अब बात करें cameras की, तो 3 rare camera इसमें दिये गए है, 16 plus 8 plus 2 megapixel camera है, एक बाद चोट अच्छा डेमो कर लेते हैं cameras का, cancel, ये रहा phone का box, shutter speed काफी अच्छी है, जो 8 megapixel sensor है, वो wide angle photos क्लिक करता है, आए डेमो देखिए, ये देखिए, अभी ये normal है, और ये wide हो गया है, वो सारा समान मेरा पीछे आपको देख गया, वो चुपा लेना चाहिए okay, तो देखिए हैं कि wide angle lens है, 8 megapixel का, 2 megapixel lens, बोके effect के काम आता है, आप सभी जानते हैं, सब्साथ इसमें आपको कुछ extra feature भी मिल जाते हैं, वो देख रहते हैं features क्या है, सब्से पहले यहाँ पर दिखा दूँ features आपको में, pro mode है, panorama mode है, light mode है, sorry, night mode के साथ, AI beauty भी है, photo mode है, video fun video और AR stickers, तो जो actually Vivo के features हैं, दूसरे phones में आपको इसमें मिल जाते हैं, night mode में मिल रहा है, तो night photography अच्छी हो सकती है, आपकी इससे, वो चेक करके बताऊँगा, review के सामें पे, front camera की बात करें, तो front camera से पहले हम वीडियो की बात कर लेते हैं, तो rear camera से आप 4K videos record कर सकते हैं, और 60fps को option भी इसमें आपको मिल जाता है, अब बात करते हैं, overall पूरिजरा से power packed smartphone रहा है, Android Pie पर चलता है, front touch OS के इस पर लेरिंग दी गई है, और features के साथ-साथ, pricing भी काफी aggressive रखे कम ही है, आप देख सकते हैं, कि फोन पूरिजरा से Xiaomi Redmi Note 7 Pro और Realme 3 Pro को तक्कर देने की शमतार बात को अधТवाangen से है, आग आगे ग्जाआ भी's आङ़, कि पूरिख देख सकते हैं, वर ए सकते हैं, क्वर अब काईदा हैं, कि ओलता हैं, कि शोओ경 भीषी आदेख सेाथ, चुरिए रव sistema है, आप बाताहिं, यो उसल भ़्गे हैं, कि अनु आवेख सेंगा।, कि ए रग